प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो आइए हम आज का अध्याय प्रारंभ करते हैं। हमारे अध्याय का नाम है लट लकार मध्यम पुरुषः। मध्यम पुरुष। वार्तालाप करते समय श्रोता अर्थात सुनने वाला मध्यम पुरुष कहलाता है। मध्यम पुरुष के तीनों वचनों के कर्ता क्रमशः इस प्रकार हैं। प्यारे विद्यार्थियों, इससे पूर्व हमने प्रथम पुरुष का पाठ किया था। प्रथम पुरुष अर्थात इस संसार के सभी प्राणी और सभी वस्तुएं आती हैं। इसी प्रकार मध्यम पुरुष अर्थात वार्तालाप करते समय श्रोता अर्थात सुनने वाला मध्यम पुरुष कहलाता है। मैंने आपको पूर्व में भी उदाहरण दिया था कि जैसे मैं वक्ता हूँ, मैं बोलने वाला हूँ और आप मेरी बात को सुन रहे हैं, तो आप मेरे लिए क्या हैं? श्रोता, अर्थात आप मेरे लिए मध्यम पुरुष हैं। आज हम उसी मध्यम पुरुष के बारे में यहाँ पर विस्तार से जानेंगे। एक वचन त्वम तुम, द्विवचन युवाम तुम दोनों, बहुवचन यूयम तुम सब। मध्यम पुरुष के क्रिया रूप लिखने के लिए मूल धातु के अंत में क्रमशः असि, अथः तथा अथ जोड़े जाते हैं। जैसे पठसि, पठथ, पठत, त्वं पठसि, युवां पठथ, यूयं पठत, त्वं लिखसि, युवां लिखथ, यूयं लिखथ। विशेष मध्यम पुरुष के जिस वचन का कर्ता होता है, मध्यम पुरुष के उसी वचन की क्रिया होती है। मध्यम पुरुष का प्रयोग पुल्लिंग तथा स्त्रीलिंग दोनों में समान रूप से होता है। प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ विशेष बात यह है कि जब हम किसी भी कर्ता का प्रयोग करते हैं और वह जिस पुरुष की की जा रही है, उसी पुरुष के कर्ता जो होते हैं वे उसी क्रिया में होते हैं। जैसे अगर हम एक वचन की जो क्रिया है, अगर उसके लिए कर्ता एक वचन का ही प्रयोग करेंगे तो हमारा वाक्य सही होगा। जैसे यहाँ पर मध्यम पुरुष का प्रयोग किया गया था त्वम पठसी। अगर आप देखेंगे सर्वनाम शब्दों में जो त्वम है वो मध्यम पुरुष का है और पठसी धातु अगर आप देखेंगे जिसको हम क्रिया के नाम से जानते हैं, वह भी मध्यम पुरुष एक वचन की है और त्वम भी यहाँ पर मध्यम पुरुष एक वचन का है। त्वम छात्रः असि, युवाम छात्रौ स्तः, यूयं छात्राः स्तः, त्वं पठसि, युवां पठथ, यूयं पठथ।
त्वं नमिता असि, युवां रमा श्रेया च स्थः, यूयं बालिके स्थ, त्वं लिखसि, युवां लिखथ, यूयं लिखथ। त्वं वानरः असि, युवां हंसौ स्थः, यूयं चटकाः स्थ। त्वम् आम्रफलं खादसि, युवां तरथ, यूयम् उत्पतथ। त्वं शिक्षकः असि, युवां बालिके स्थः, यूयं महिला स्थ। त्वं पाठयसि, युवां क्रीडथ, यूयं भ्रमथ। प्यारे विद्यार्थियों, आप इस प्रकार के यहाँ पर बहुत अन्य उदाहरण देख रहे हैं। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि अगर हमारा पुरुष मध्यम पुरुष का है तो हमारी क्रिया भी यहाँ पर मध्यम पुरुष की रहेगी। जैसे अगर आप उदाहरण अभी हमने यहाँ पढ़ा, त्वम शिक्षकः असि, तो त्वम जो है वो मध्यम पुरुष है और मध्यम पुरुष हम किसके लिए प्रयोग करते हैं? श्रोता, अर्थात सुनने के लिए। अगर मैं आपको कहूँ त्वम शिक्षकः असि, तुम शिक्षक हो, तो मैं आपसे बात कर रहा हूँ और आपके लिए कह रहा हूँ, क्योंकि आप कौन है? श्रोता और सुनने वाले। और आप सभी जानते हैं कि जो मध्यम पुरुष होता है वह सुनने वाला होता है। तो मैं अगर आपके लिए एक वाक्य कह रहा हूँ त्वम छात्रः असि, त्वम शिक्षकः असि, तो यहाँ पर मैंने आपके लिए जिस सर्वनाम शब्द का प्रयोग किया वह था त्वम, और त्वम यहाँ पर मध्यम पुरुष एक वचन है, तो क्रिया भी यहाँ पर मध्यम पुरुष एक वचन की प्रयोग हो रही है असि। त्वम कोकिला असि, त्वम कृष्ण असि, त्वम मधुरम गायसि, युवाम शुकौ स्थ, युवाम हरितौ स्थ, युवाम परस्परं वदथ, यूयं श्रमिका स्थ, यूयं श्रमं कुरुथ, यूयम अधुना खादथ। प्यारे विद्यार्थियों, आप देखिए त्वम के बाद यहाँ पर युवाम और यूयम का प्रयोग हुआ है और त्वम यहाँ पर एक वचन में है, युवाम यहाँ द्विवचन है और यूयम यहाँ पर बहुवचन है। और क्रमशः अगर आप देखेंगे कि इनकी क्रिया भी वचन के हिसाब से बदलती चली जाती है। त्वम एक वचन है तो असि, युवाम अगर द्विवचन है तो यहाँ पर जो प्रयोग अगर आपने देखा है युवाम के साथ स्तः और यूयम के साथ स्थ, इन शब्दों का प्रयोग हुआ है। तो प्यारे विद्यार्थियों, मैं आशा करता हूँ कि आपको यह पाठ समझ आया होगा। आप भी सभी सर्वनाम शब्दों को और मध्यम पुरुष के जो शब्द हैं उनका स्मरण जरूर करेंगे।